किसी ने कितनी खुश सूरत बात कही है कि किसी के बुरे वक्त में उसका हाँ जरूर पकड़ना चाहिए उसको सहारा देना चाहिए, हिम्मत देनी चाहिए क्योंकि बुरा वक्त तो थोड़े समय में चला जाएगा लेकिन वो व्यक्ति आपको जिंदगी भर दौाएं देता रहे, हो सकता है कि हमें यह महसूस हो कि यह जो छोटा सा काम हम किसी के रहे कर रहे हैं उससे क्या फरक पड़ता है लेकिन याद रखिए कि वो छोटा सा काम भी किसी की जिंदिगी के लिए बहुत ही मुलिवान हो सकता है तो बात करेंगे एक ऐसी कहानी की जो आपको इस बात पर विश्वास दिला देगी कि आपकी तोरा कि अगे एक छोटा सा अच्छा काम भी किसी व्यक्ति की जिंदिगी बदल सकता है एक बार की बात है कि एक बच्चा एक समुद्र के किनारे खड़ा होकर जहां पर बहुत सारी मच्छियां जो कि समुद्र में आयतुफान के विज़े से किनारे पर आ गई थी उन में से एक दो मच्छियों को उठा कर फेक रहा था और समुद्र के किनारे कम से कम हजारों लाकों की तादाद में मच्छियां पड़ी होई थी वहाँ पे एक व्यक्ति आता है बुढ़ा व्यक्ति और वो उस बच्चे को देख के कहता है कि तुम ये क्या गाम कर रहे हो तो वो बच्चा कहता है कि मैं इन मच्चलियों को बाहर की ओर फेक रहा हूं ताकि ये नदी में चली जाएं और इनकी जिंदगी बच जाए तो बुढ़ा हसने लगता वो कहता है कि इतनी लाखों मच्चलिया है तुमारे इससे कुछ नहीं होने का कोई भी मच्चली के उपर इस चीज का फर्क नहीं पड़ेगा तो बच्चा कुछ नहीं बोलता और मुस्कराते वे एक मच्चली को उठाता है और उससे समुद्र में फेक क्या कहता है इसको फर्क पड़ेगा तो दोस्तों ये कहारी बता सकते हैं कि हम हो सकता है कि अपनी जिंदगी में बहुत सारे लोगों के मदद नहीं कर पाएं हो सकता हैं बहुत लोगों के जिंदगी में बदला और नहीं ला सकें लेकिन गर हम किसी एक प्यक्ति की भी सहायता कर पाएं तो शायद इस धर्ती पे इश्वन ने जो हमें पैदा करके जो हमारे उपर रहसान किया है एक हमें मानो बनाया है उस मानो बनने की जो हमारी प्र इस फॉर्मूले को अपने जिन्दगी का लक्ष बना ले कि मेरी एक छोटी से सहायता अगर किसी को नहीं तो किसी एक छोटे से जीव के लिए भी सहायता कर सके तो शायद मेरे जिन्दगी जीने का जो मकसद है वो बदल जाएगा तो दोस्तों आशा करती हूँ जी छोटी से कहानी आपको पसंद आई होगी ऐसे ही रोचक कहानियों के लिए क्रिप्याप हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें तो फिर मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार